हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको deriva cms gel cream की रिव्यू करने वाली हूँ। ये क्रीम दो दवाइयों के मेल से बना है जो हमारे स्किन से acne pimples को ठीक करता है। इसके साथ साथ अगर आपके स्किन पे एक्स्ट्रा ऑयल प्रोडक्शन हो रहा है, यानी अधिक चेहरे पे तेल बनता है, उसे वो रोकने में मदद करता है। ये स्किन पे बनने वाले अधिक तेल को कम करता है, इसके साथ साथ सूजन को भी कम करता है। ये चेहरे पे होने वाले दाग धब्बों को भी ठीक करने में मदद करता है। ये क्रीम बेस्ट है अगर आपकी स्किन पे acne पिंपल से काफ़ी परेशान हैं आप। ये मुहासों को पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को भी रोकने में मदद करता है। इसके साथ साथ ये ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को भी ख़त्म करता है। आप देखेंगे कि लगाने के कुछ ही दिन के बाद आपके स्किन से जितने भी ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। इसका रिज़ल्ट आपको कुछ सप्ताह के बाद ही मिलेगा। लेकिन ये कोई फेयरनेस क्रीम नहीं है, यानी गोरी होने वाली क्रीम नहीं है, बल्कि ये एक मेडिसिन है, दवा है, जिसका प्रयोग आप लगातार नहीं कर सकते हैं, बल्कि कुछ समय तक प्रयोग कर सकते हैं डॉक्टर के सलाह के अनुसार, और बंद करने से पहले भी आपको डॉक्टर से सलाह लेनी होगी। इस क्रीम को ग्लेनमार्क नामक कंपनी बनाती है। प्राइस की बात करें तो तीन सौ उनचास रुपये इसके लिए लगेंगे। इस क्रीम के कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें एडाप्लिन है, इसके अलावा क्लिंडामाइसिन है। एडाप्लिन 0.1 परसेंट है और क्लिंडामाइसिन 1 परसेंट है। साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इसमें आपको साइड इफ़ेक्ट्स में हल्की इचिंग हो सकती है, यानी खुजली और थोड़ी सी जलन हो सकती है। इसके अलावा स्किन आपका लाल हो सकता है और कभी-कभी आपके स्किन पे अधिक ऑयल पसीना आने लगता है। इस क्रीम के साइड इफ़ेक्ट से हो सकता है आपकी स्किन की पतली पतली परत निकले। ये कभी-कभी साइड इफ़ेक्ट्स देती है, लेकिन रेयर अगर आपको इस तरह का साइड इफ़ेक्ट होता है तो आपको डॉक्टर के सलाह से इस क्रीम को बंद करना होगा। वैसे तो इस क्रीम को मेल एंड फीमेल सभी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आपकी उम्र 18 साल से अधिक होनी चाहिए। लेकिन इस क्रीम को प्रेग्नेंट वीमेन और जो बच्चों को दूध पिलाती है तो इस क्रीम को प्रयोग ना करें, और अगर प्रयोग करना चाहते हैं तो एक बार डॉक्टर के सलाह से यूज कर सकते हैं। अगर डॉक्टर आपको एडवाइस देते हैं तो ये आपके लिए भी सेफ़ हो सकता है। इनमें से कुछ सावधानियाँ भी आपको रखनी है, जैसे इस क्रीम को आप लगाते हैं तो आपको अपने आँखों के एरिए से बचाना होगा। इसके अलावा आपके स्किन के जितने भी सेंसिटिव पार्ट है, जैसे आँख, नाक, मुंह, इन सब एरिया में आपको इस क्रीम को नहीं लगाना है। और अगर आपके आँखों के एरिए पे अगर ये क्रीम चली जाती है तो आपको इसे तुरंत सादे पानी से धोना होगा। इस क्रीम को एक पतली परत पूरे स्किन पे लगाएं और रहने दें। रात भर आपको इसी तरह से रहने देना है, सुबह सादे पानी से धो लेना है। इस क्रीम का प्रयोग केवल आप रात में ही कर सकते हैं, दिन के समय में प्रयोग ना करें। हो सकता है इस क्रीम को लगाने के बाद धूप में जाने के बाद आपकी स्किन लाल हो सकती है या फिर थोड़ी जलन हो सकती है। तो जब आप इस क्रीम को प्रयोग करते हैं तो साथ ही साथ आपको दिन के समय में सनस्क्रीन लगाना होगा, या तो फिर आपको धूप से थोड़ा स्किन को बचाना होगा। वैसे तो इस तरह के कई क्रीम अवेलेबल है मार्केट में, लेकिन ये क्रीम दावा करती है ये सभी तरह से सेफ़ है। इसमें आपको साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ही कम देखने को मिलता है, जैसे कि और भी क्रीम्स में होते हैं। अगर आप इसे बताए अनुसार प्रयोग करते हैं तो आपको साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखने को मिलेगा, साथ ही साथ आपको स्किन इम्प्रूवमेंट भी मिलेगी।
लेकिन आपको कुछ सप्ताह के बाद ही रिजल्ट मिलने वाला है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलता रहे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।